हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और NTPC का स्टेज टू के लिए, टायर टू के लिए और group D का जो एग्ज़ाम आने वाला है उसके लिए आप लोग अच्छे से तैयारी करते होंगे, प्रिपरेशन करते होंगे, ये मैं उम्मीद करता हूँ। समय को बर्बाद ना कीजिए क्योंकि group D का एग्ज़ाम बहुत जल्द आने वाला है, ठीक है। बहुत से स्टूडेंट्स ने मुझे कमेंट किया था कि सर group D का एग्ज़ाम जो आने वाला है उसमें या फिर NTPC का जो स्टेज टू का एग्ज़ाम होने वाला है उसके लिए जो लूसेंट के जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस है, ठीक है, लूसेंट के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, उसमें खेल कूद है, ठीक है, इसके बाद और भी बहुत सारे मिसलेनियस क्वेश्चंस हैं जो लूसेंट बुक के पीछे में दिया हुआ है, ऑब्जेक्टिव है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हर एक एग्जाम में वहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे एक अलग अलग टॉपिक जो आई, ठीक है। आज खेल कूद स्पोर्ट्स जो है Lucent objective है ना, एक तरह से बोल सकते हैं कि master video of Lucent objective sports, तो उसका मैंने वीडियो बनाया है, इसको आप लोग देखिए और फ़ायदा उठाइए क्योंकि यहाँ से हंड्रेड परसेंट श्योर है कि क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग एक एक करके क्वेश्चन डिस्कस करते हैं और उसका आंसर देखते हैं। सपोज आप लोग अभी कहीं जर्नी कर रहे हैं या फिर कहीं ट्रेवल कर रहे हैं, कहीं जा रहे हैं, तो कोई ज़रूरी नहीं कि बुक बुक्स भी कैरी कैरी करें। तो आप इस वीडियो को कहीं भी आप रहिए, आप इसको सुनते रहिए ताकि और एक दूसरे से डिस्कस करते रहिए ताकि हमेशा याद रहे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो स्टूडेंट्स, आप लोगों के डिमांड पर ये वीडियो मैंने बनाया है। देखिए पहला क्वेश्चन देखते हैं स्पोर्ट्स से। स्पोर्ट्स से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में और NTPC टायर टू में भी पूछा जाएगा, group D में भी पूछा जाएगा, ठीक है, group D के एग्जाम में। तो उसके लिए हम लोग चलिए डिस्कस करते हैं ताकि फ़ायदा हो हमें। क्वेश्चन नंबर वन है, कनाडा का राष्ट्रीय खेल क्या है? ठीक है, नेशनल स्पोर्ट्स, कनाडा का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो आंसर होगा आइस हॉकी। आप लोग देख सकते हैं आंसर मैंने आप लोगों के सुटेबिलिटी के लिए, आप लोगों को सुविधा हो उसके लिए मैंने आंसर टिक भी लगा दिया है, ठीक है। आइस हॉकी होगा, कनाडा का राष्ट्रीय खेल क्या है? Ice hockey. सेकंड देखते हैं, संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो आंसर हो जाएगा बेसबॉल, ठीक है। थर्ड है, भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो हम लोग को पता है हॉकी। जापान का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो जूडो हो जाएगा। नेक्स्ट है, स्कॉटलैंड का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो रग्बी फुटबॉल। नेक्स्ट है, तो स्कॉटलैंड का हो गया रग्बी फुटबॉल। और स्पेन की राष्ट्र का राष्ट्रीय खेल क्या है? स्पेन का तो बुल फाइटिंग। याद रखिएगा कि bull fighting Spain, bull fighting Spain, ठीक है ना, याद रखना है। नेक्स्ट है, बुल फाइटिंग किस देश का राष्ट्रीय खेल है? तो रिपीटेड क्वेश्चन है, उसको उल्टा करके रिवर्स करके पूछ दिया गया है। तो बुल फाइटिंग किस देश का है? तो स्पेन। स्पेन का कौन सा खेल है? तो बुल फाइटिंग, ठीक है। नेक्स्ट है, आइस हॉकी लैक्रॉस किस देश का राष्ट्रीय खेल है? आइस हॉकी तो कनाडा हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद मैच करने के लिए क्वेश्चन पूछा गया था, तो वन का ए, बी का टू, सी का थ्री, मतलब A B C D one two three four, ठीक है। तो चलिए एक एक करके देख लेते हैं। आइस हॉकी किसका होगा? कनाडा का। रग्बी फुटबॉल कहाँ का है? तो स्कॉटलैंड। बुल फाइटिंग स्पेन और बेसबॉल तो संयुक्त राज्य अमेरिका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, दस नंबर है, टेन नंबर, अमेरिका का राष्ट्रीय मनोरंजन खेल किस खेल को कहा जाता है? ठीक है, तो आंसर हो जाएगा बेसबॉल, अमेरिका बेसबॉल। नेक्स्ट है, भारत में पोलो खेल का प्रचलन शुरुआत किसने प्रारंभ किया था? तो तुर्कों ने, तुर्क ने किया था। पोलो खेल का प्रचलन भारत में किस राज्य में हुआ था? बहुत इंपॉर्टेंट है, मणिपुर, मणिपुर से, ठीक है। कबड्डी खेल का उद्भव किस देश में हुआ माना जाता है? मतलब कबड्डी खेल का शुरुआत कहाँ से हुआ है ऐसा माना जाता है? तो भारत से ही हुआ है, ठीक है, ये काफी गर्व की बात है, ठीक है। शतरंज का जन्मदाता किसे कहा जाता है? तो भारत को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्रिकेट खेल की शुरुआत किस देश में हुई थी? तो इंग्लैंड, हम लोग जानते हैं कि इंग्लैंड होगा, ठीक है, इंग्लैंड से ही शुरुआत हुआ था क्रिकेट का। निम्नलिखित में से किस खेल का उद्भव भारत में नहीं हुआ ऐसा माना जाता है? ठीक है, भारत में नहीं हुआ है तो बिलियर्ड्स भारत में नहीं हुआ है, तो यानी बाकी बच गए शतरंज, पोलो और कबड्डी। तो याद रखना है कि भारत में उद्भव हुआ है, शुरू हुआ है कौन से खेलों का? शतरंज का, पोलो का और कबड्डी का। और बिलियर्ड्स भारत में शुरू नहीं हुआ है, उद्भव भारत नहीं है बिलियर्ड्स का। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित निम्नलिखित में से किस खेल का उद्भव इंग्लैंड में नहीं हुआ है? तो वॉलीबॉल का इंग्लैंड में नहीं हुआ है, वॉलीबॉल। बाकी इंग्लैंड में कौन से खेल का उद्भव हुआ है, शुरुआत हुआ है? तो लॉन टेनिस, हॉकी और फुटबॉल, ठीक है। नेक्स्ट, खेल और उसके जन्मदाता देश का सही पेयर बताना है, ठीक है। तो सही पेयर कौन सा है? तो पोलो भारत होगा, ठीक है, पोलो भारत होगा, सही है ये। और बाकी जो ऑप्शंस हैं वो रॉन्ग दिए हुए हैं, ठीक है। बाकी ऑप्शंस को आप देख सकते हैं, देख लीजिए, वो रॉन्ग दिया हुआ है, पोलो भारत करेक्ट है ये। नेक्स्ट, खेल और उसके जन्मदाता देश का गलत पेयर, गलत पेयर बताना है। तो शतरंज का रूस नहीं होगा, तो शतरंज का जो रूस दिया हुआ है ये गलत है और बाकी सब करेक्ट है। बिलियर्ड्स फ्रांस होगा, कबड्डी भारत होगा, स्नूकर भारत होगा, ठीक है, याद रखना है इसको। नेक्स्ट देखिए, क्रिकेट के आधुनिक संस्करण सुपर मैक्स क्रिकेट की शुरुआत कहाँ हुई थी? ठीक है, सुपर मैक्स क्रिकेट की शुरुआत कहाँ हुई थी? तो ऑस्ट्रेलिया होगा। नेक्स्ट है, वाटर पोलो में एक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? हम लोग जानते हैं कि किसी भी खेल में दो पक्ष होता है, एक रनर एक विनर, जो एक हार जाता है एक जीतता है, दो दो पार्टी होगा तब उसके बिना तो खेल होगा नहीं, ठीक है, दो पक्ष होगा, एक साइड और दूसरा साइड, ठीक है। तो वाटर पोलो में एक पक्ष में किसी भी एक साइड में खिलाड़ी कितने होते हैं? तो सेवन होते हैं, सात, ठीक है। वाटर पोलो में एक साइड, एक साइड में सेवन हो जाएगा और दूसरे साइड में भी सात होगा, मतलब सात सात चौदह लोग मिलके पोलो खेलते हैं। नेक्स्ट, पोलो में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? तो याद रखना है कि वाटर पोलो एक अलग है खेल और पोलो एक अलग हो गया, ठीक है। तो पोलो में किसी भी एक पक्ष में चार होते हैं और वाटर पोलो में सेवन। नेक्स्ट, बेसबॉल, बेसबॉल के प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं हर एक साइड में बेसबॉल में? तो नाइन हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है वॉलीबॉल की प्रत्येक टीम में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? वॉलीबॉल की प्रत्येक टीम में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? ठीक है, तो छः हो जाएगा। प्रत्येक टीम मतलब हर एक साइड में, हर एक पक्ष में छः हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, बास्केटबॉल के, बास्केटबॉल के खेल में दोनों ओर कितने कितने खिलाड़ी होते हैं? बास्केटबॉल में पांच पांच हो जाएंगे, एक तरफ पांच दूसरे तरफ पांच, ठीक है। नेक्स्ट, इसके बाद देखिए, इसके बाद हम लोग को यहाँ से पेयर देखना है कि कौन सा जो ऑप्शन है ये सही दिया हुआ है। देखिए कौन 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 से खेल हैं, तीन खेल दिए हुए, एक खो खो है, एक कबड्डी है, एक वॉलीबॉल है, वॉलीबॉल है और चार चार खेल दिए हुए हैं, खो खो, कबड्डी, वॉलीबॉल और बास्केटबॉल, ठीक है। तो सही पेयर बताना है। तो खो खो में कितने खिलाड़ी होते हैं, ठीक है, एक टीम में, है ना, किसी भी एक साइड में कितने खिलाड़ी एक टीम में मैदान पर क्रमशः आते हैं, मतलब हर एक, एक पक्ष में। तो खो खो में एक साइड में नाइन हो जाएगा, ठीक है। कबड्डी में एक साइड में कितने होते हैं, सेवन, और वॉलीबॉल में एक साइड में कितने होते हैं, सिक्स, ठीक है। और बास्केटबॉल में एक पक्ष में एक साइड में पांच होते हैं, इसको याद रखिएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये बहुत। नेक्स्ट, इसके बाद फिर बताना है वॉलीबॉल, बास्केटबॉल और बेसबॉल, इनके बारे में बताना है कि हर एक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है। तो वॉलीबॉल का एक साइड में सिक्स हो जाएगा, बास्केटबॉल का किसी भी एक साइड में पांच प्लेयर होंगे और बेसबॉल में हर एक साइड में नाइन प्लेयर होते हैं, एक साइड में नाइन दूसरे तरफ में नाइन, ठीक है। नेक्स्ट, कबड्डी के खेल में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है, ठीक है। कुछ कुछ क्वेश्चन है जो कि रिपीट भी हो रहा है ताकि आप लोग को याद हो जाए, तो अच्छी बात है। कबड्डी के खेल में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है, तो सेवन, मतलब सात सात चौदह, ठीक है, इससे पहले मैंने बताया था। किस समूह के खेलों में प्रत्येक पक्ष में सेवन खिलाड़ी होते हैं, सात खिलाड़ी होते हैं, तो वाटर पोलो और कबड्डी हर एक पक्ष में सेवन सेवन प्लेयर्स होते हैं वाटर पोलो और कबड्डी में, याद रखना है। निम्नलिखित में से किस खेल की प्रत्येक पक्ष की टीम में ग्यारह खिलाड़ी नहीं होते हैं? ग्यारह खिलाड़ी नहीं होते हैं, मतलब खो खो में ग्यारह खिलाड़ी नहीं होते हैं, ग्यारह ग्यारह खिलाड़ी नहीं होते हैं। तो बाकी क्रिकेट जो है इसमें ग्यारह ग्यारह बाईस खिलाड़ी होते हैं, मतलब एक साइड एक किसी भी एक टीम में ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। हॉकी में भी ग्यारह और फुटबॉल में भी ग्यारह, ठीक है। काफ़ी इंटरेस्टिंग है ये, जो कि हम लोग लगभग जानते थे लेकिन कंफ्यूज भी हो सकते थे इस क्वेश्चन में, लेकिन यहाँ पर हम लोग देखकर कंफर्म हो गए हैं, ठीक है। आगे देखिए, किस ग्रुप के खेलों में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या समान होती है, ठीक है। किस ग्रुप में खेलों, किस ग्रुप के खेलों में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या समान होती है, बेसबॉल और खो खो, ठीक है, बेसबॉल और खो खो, ठीक है, इन दोनों में सेम होते हैं हर एक पक्ष में, मतलब आपको इस ऑप्शन में से सेलेक्ट करना है, ठीक है ना। तो बेसबॉल में जितने खिलाड़ी होते हैं एक पक्ष में, खो खो में भी उतने ही खिलाड़ी होते हैं किसी भी एक पक्ष में, लेकिन बाकी में डिफरेंट है। पोलो और वाटर पोलो में अलग है, ठीक है। बास्केटबॉल और वॉलीबॉल में अलग अलग है, फुटबॉल और रग्बी दोनों में अलग अलग एक पक्ष में खिलाड़ी होते हैं। नेक्स्ट, किस ग्रुप के खेलों में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या सेवन होती है? तो कबड्डी और नेट बॉल, कबड्डी और नेट बॉल, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, किस खेल में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या सर्वाधिक होती है? रग्बी फुटबॉल में। रग्बी फुटबॉल में सबसे अधिक हर एक पक्ष, किसी भी एक पक्ष में रग्बी में सबसे ज़्यादा खिलाड़ी होते हैं, ठीक है। आप गूगल से सर्च कर लीजिएगा कितने होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस खेल की टीम में महिला तथा पुरुष दोनों खिलाड़ी होते हैं? वाह, कितना इंटरेस्टिंग है। महिला, लेडी, लेडी और जेंट्स दोनों होते हैं इस खेल में, ठीक है। तो कार्फ बॉल, कार्फ बॉल में महिला और पुरुष दोनों मिलकर खेलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, क्रिकेट के आधुनिक संस्करण सुपर मैक्स क्रिकेट के दोनों टीमों को 10 ओवर, 10 ओवर की एक एक पारी के लिए कितना समय दिया जाता है? ठीक है, क्रिकेट की आधुनिक संस्करण सुपर मैक्स क्रिकेट में दोनों टीमों को 10 ओवर की एक एक पारी में, ठीक है, मतलब द-, 10 ओवर का मैच होता है, ठीक है, 10 ओवर के लिए तो एक एक पारी मतलब एक जो पक्ष है वो 10 ओवर खेलेगा, फिर दूसरा पक्ष 10 ओवर खेलेगा, तो एक एक पारी में कितना समय दिया जाता है? तो 45 मिनट, 10 ओवर के लिए 45 मिनट, इसको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट, किसी अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मैच की सामान्य समयावधि, ठीक है, मतलब समय कितने लगती है, कितनी होती है, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मैच में कितना टाइम का होता है, अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेशनल जो फुटबॉल का मैच होता है वो कितने देर के लिए होता है? तो 90 मिनट का, मतलब कि डेढ़ घंटे का। नेक्स्ट, किस 36 नंबर हो गया, 37, किस अंतर्राष्ट्रीय हॉकी मैच की सामान्य समयावधि कितनी होती है? किसी अंतर्राष्ट्रीय हॉकी मैच में, है ना, हॉकी मैच में कितना, हॉकी का जो मैच होता है इंटरनेशनल, उसमें कितना टाइम दिया जाता है? तो 70 मिनट का होता है हॉकी, 70 मिनट, और फुटबॉल जो है वो 90 मिनट का है, याद रखिएगा। मुक्केबाजी की स्पर्धा में कितने कितने मिनट के तीन राउंड, तीन राउंड होते हैं, यानी चलिए अच्छा है, इससे ये भी नॉलेज हो गया कि मुक्केबाजी में तीन राउंड का मैच होता है, ठीक है, तीन राउंड का मैच होता है, और कितने कितने टाइम का होता है? तीन तीन मिनट का, तीन मिनट, तीन मिनट, तीन मिनट का, ठीक है। चलिए अब इसके बाद देखते हैं कबड्डी की पुरुष स्पर्धा में कितने मिनट का एक हाफ होता है, है ना, हाफ, ठीक है, जो हाफ टाइम जो होता है एक हाफ, ठीक है।
तो कबड्डी की पुरुष जो जेंट्स का जो कबड्डी का जो मैच होता है, ठीक है, खेल होता है, उसमें एक हाफ कितने देर का होता है? तो 20 मिनट का, 20 मिनट का होता है, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी को हॉकी का जादूगर कहा जाता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। हॉकी का जादूगर किन्हें कहा जाता है? हॉकी, तो याद होगा आप लोग को, मेजर ध्यानचंद को, मेजर ध्यानचंद को हॉकी का जादूगर कहा जाता है, ठीक है। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दादा के नाम से किन्हें जाना जाता है? जैसे हम लोग दादा बोलते हैं ना, हो सकता प्यार से दादा, ठीक है, दादा। तो दादा के, दादा के नाम से किसे जाना जाता है? तो मेजर ध्यानचंद को, मेजर ध्यानचंद को दादा के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है, फुटबॉल में ब्लैक पर्ल के उपनाम से, ठीक है, ठीक है ना, काला हीरा, ठीक है, ब्लैक पर्ल। तो फुटबॉल में ब्लैक पर्ल के उपनाम से किन्हें जाता, जाना जाता है? तो एडी नासीमेंटो, एडी नासीमेंटो को फुटबॉल में ब्लैक पर्ल के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है 43, स्वर्ण बालिका, गोल्डन गर्ल और उड़न परी, फ्लाइंग स्पिरिट उपनाम से कौन भारतीय महिला एथलीट जानी जाती है? तो आंसर हो जाएगा पीटी उषा, ठीक है, 43 हो गया PT Usha. Next 44, flying Sikh, flying Sikh के नाम से किसे जाना जाता है? तो मिल्खा सिंह को, मिल्खा सिंह जो एक धावक थे, ठीक है, काफ़ी रफ्तार में काफ़ी तेज दौड़ते थे मिल्खा सिंह, ठीक है, हमारे देश के गौरव हैं ये लोग, ठीक है, मिल्खा सिंह। नेक्स्ट है 45, कौन सा क्रिकेट खिलाड़ी रावलपिंडी एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है? रावलपिंडी, ठीक है, क्रिकेट खिलाड़ी शोएब अख्तर, शोएब अख्तर रावलपिंडी। नेक्स्ट, क्रिकेट खिलाड़ियों के मध्य हॉलीवुड के नाम से प्रसिद्ध है। वाह, मतलब क्रिकेट खिलाड़ियों में एक दूसरे को जैसे मजाक से हॉलीवुड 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 बोलकर पुकारते होंगे, मजाक उड़ाते होंगे, ठीक है, एक दूसरे का जैसे हम लोग मजाक से करते हैं, ठीक है। तो हॉलीवुड किनको? Shane Warne, Shane Warne वैसे हॉलीवुड मूवी के एक्टर के जैसे भी लगते हैं वो देखने में, ठीक है, Shane Warne. Next, great delayer उपनाम से कौन अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर अंपायर जाना जाता है? ठीक है, कौन से क्रिकेट के जो अंपायर हैं वो ग्रेट डिलेयर के नाम से जाने जाते हैं? स्टीव बकनर, ठीक है, डिलेयर, डिले हो सकता है, डिले जो देर होता है डिले, उससे हो सकता है डिलेयर नाम दिया गया होगा, ग्रेट डिलेयर, टाइम लेते होंगे शायद डिसीजन देने में, ठीक है। तो स्टीव बकनर, स्टीव बकनर, ठीक है। नेक्स्ट है, डांसिंग अंपायर के नाम से किनको जाना जाता है? मतलब हो सकता है कि ऐसा वो डिसीजन देते होंगे, ठीक है ना, जिससे वो हो सकता है कि डांस करके इशारा करते होंगे, जिससे कारण हो सकता है डांसिंग एम्पायर के नाम से जाना जाता होगा। तो David, David Shepherd, David Shepherd, YouTube से वीडियो आप देख लीजिएगा डेविड सेफर्ड का, तो आपको पता चल जाएगा, हो सकता है डांस करते हुए उनका वीडियो मिले आपको। नेक्स्ट देखिए, बॉम-, बॉम्बे बॉम्बर, Bombay bomber bomber Bombay bomber किस अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट क्रिकेटर का उपनाम है? ठीक है, मतलब निक नेम है। बॉम्बे बॉम्बर के नाम से किनको जाना जाता है? सचिन तेंदुलकर। नेक्स्ट है लिटिल Master, लिटिल Master देखिए यहाँ पर कभी कभी मिस्टेक होता है, लिटिल Master में कभी कभी हम लोग सचिन तेंदुलकर को सोचते हैं, ठीक है। तो लिटिल Master के नाम से कौन से भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी को जाना जाता है? तो सुनील गावस्कर, सुनील गावस्कर को लिटिल Master, लिटिल Master, ठीक है, याद रखना है। नेक्स्ट 51, 50 तक हो गया है। 51, भारतीय क्रिकेट के स्तंभ राहुल द्रविड़ का उपनाम क्या है? राहुल द्रविड़ का उपनाम क्या है? तो राहुल राहुल द्रविड़ जो हैं उनको किस किन नाम से जाना जाता है? तो मिस्टर रिलायबल, सही है, द वॉल के भी नाम से और जेमी के भी नाम से इनको जाना जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं 52, भारत की ओर से टेस्ट क्रिकेट, टेस्ट क्रिकेट जो टेस्ट मैच होता है और वनडे जो होता है, एक दिवसीय मैचों में सर्वाधिक विकेट विकेट लेने वाले स्पिन गेंदबाज अनिल कुंबले का उपनाम क्या है? ठीक है, तो अनिल कुंबले के बारे में आप लोग सुने कि क्या क्या किस किस नाम से उनको जाना जाता है, ठीक है। स्पिन के गेंदबाज हैं जो कि टेस्ट क्रिकेट में और एक दिवसीय मैच में भी इन्होंने सबसे ज़्यादा विकेट लिया है, ठीक है। उनको किस नाम से जाना जाता है? तो जंबो, जंबो के नाम से उनको जाना जाता है। और याद रखिएगा कि टेस्ट क्रिकेट में और वनडे में भी सबसे ज़्यादा इन्होंने विकेट लिया है। ये एक स्पिनर है, है ना, स्पिन गेंदबाज है, जंबो के नाम से इनको जाना जाता है। नेक्स्ट है एथेंस 53, एथेंस ओलंपिक में निशानेबाजी की डबल ट्रैप स्पर्धा में भारत की रजत पदक दिलाने वाले मेजर राज्यवर्धन सिंह राठौर का उपनाम क्या है? ठीक है, तो राज्यवर्धन सिंह राठौर ने क्या क्या उपलब्धि हासिल की है वो सब अभी मैंने पढ़ा, ठीक है। तो राज्यवर्धन सिंह राठौर का उपनाम क्या है? तो चिली, चिली के नाम से उनको जाना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है टर्बिनेटर, टर्बिनेटर के नाम से कौन जाने जाते हैं? तो हरभजन सिंह, हरभजन सिंह, ठीक है, हरभजन सिंह। नेक्स्ट थारपीडो, थॉर्पीडो, थॉर्पीडो के नाम से किनको जाना जाता है? तो Ian Thorpe, Ian Thorpe, Ian Thorpe को थॉर्पीडो के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट 56 नंबर में सही मैच करना है, सही मैच करना है, ठीक है। तो देखिए क्या होगा, ए का फोर होगा, मतलब शोएब अख्तर को रावलपिंडी एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट जवागल श्रीनाथ, जवागल श्रीनाथ को किस नाम से जाना जाता है? तो एक नंबर है, बी का वन है, ठीक है, तो इंडियन एक्सप्रेस हो जाएगा। जवागल श्रीनाथ का इंडियन एक्सप्रेस, शोएब अख्तर का हो जाएगा रावलपिंडी एक्सप्रेस और पेस, है ना, पेस और भूपति, है ना, पेस और भूपति, इन दोनों को किस नाम से जाना जाता है? तो इनको इंडियन एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अच्छा हाँ, देखिए एक बार फिर से इसको देख लेते हैं। शोएब अख्तर जो है, शोएब अख्तर को रावलपिंडी एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है। एक बार ध्यान दीजिएगा, शोएब अख्तर को रावलपिंडी एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है। और जवागल श्रीनाथ जो है इनको मैसूर एक्सप्रेस, ठीक है, मैंने इससे पहले इंडियन एक्सप्रेस बोला था तो ध्यान से उसको देखिए, ठीक है ना। जवागल श्रीनाथ का हो जाएगा मैसूर एक्सप्रेस, जवागल श्रीनाथ का हो जाएगा मैसूर एक्सप्रेस, ठीक है, मैसूर एक्सप्रेस इनका मैसूर हो जाएगा। और पेस और भूपति इन दोनों का क्या हो जाएगा, इनका होगा इंडियन एक्सप्रेस, इनका इंडियन एक्सप्रेस हो जाएगा, ठीक है, इनका इंडियन एक्सप्रेस हो जाएगा। और सैयद ओइता, सैयद ओइता इनका होगा मेराकेश एक्सप्रेस, मेराकेश एक्सप्रेस, ठीक है ना, मेराकेश एक्सप्रेस, ठीक है। आगे देखते हैं, पोल वॉल्ट, पोल वॉल्ट का बादशाह किसे कहा जाता है? पोल वॉल्ट, पोल वॉल्ट जो होता है उसका बादशाह किसे कहा जाता है? तो सर्गेई बुबका, सर्गेई बुबका को पोल वॉल्ट का बादशाह कहा जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखिए, प्रसिद्ध फुटबॉल खिलाड़ी Edson Arantes do Nascimento black pearl के नाम से जिनको जाना जाता है, का संबंध किस देश से है? किस देश से है? ठीक है, किस देश से है? तो आंसर हो जाएगा Brazil, Brazil. Next, pole vault के बादशाह सर्गेई बुबका का संबंध किस देश से है? तो यूक्रेन होगा। नेक्स्ट देखिए, प्रसिद्ध शतरंज खिलाड़ी गाटा कामस्की, गाटा कामस्की किस देश के हैं? किस देश के हैं? तो संयुक्त राज्य अमेरिका के होंगे, संयुक्त राज्य अमेरिका का। 60 नंबर, प्रसिद्ध शतरंज खिलाड़ी गाटा कामस्की किस देश के हैं? तो संयुक्त राज्य अमेरिका, ठीक है। अब चलिए सिक्सटी वन नंबर देखते हैं। प्रसिद्ध शतरंज खिलाड़ी, शतरंज खिलाड़ी जो हैं गेरी, गेरी कास, कास्पारोव का संबंध किस देश से है? प्रसिद्ध जो शतरंज के खिलाड़ी हैं, ठीक है, गेरी कास्पारोव, उनका वो किस देश से रिलेटेड है? ठीक है, किस देश के हैं? रसिया के, रूस, ठीक है, रसा। प्रसिद्ध शतरंज खिलाड़ी, नेक्स्ट देखिए 62 नंबर देखिएगा, प्रसिद्ध, प्रसिद्ध शतरंज के जो खिलाड़ी हैं व्लादिमीर क्रेमनिक किस देश के हैं? तो रूस हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, प्रसिद्ध शतरंज 63, प्रसिद्ध शतरंज खिलाड़ी अनातोली, अनातोली कार्पोव का संबंध किस देश से है? तो रसिया हो जाएगा, रूस। नेक्स्ट है, गोल्फ के प्रसिद्ध खिलाड़ी टाइगर वुड्स, ठीक है, तो टाइगर वुड्स का नाम लेने से गोल्फ का याद आता है और गोल्फ बोलने से टाइगर वुड्स का याद आता है, ठीक है। तो किस देश के हैं? तो संयुक्त राज्य अमेरिका हो जाएगा। नेक्स्ट है Zinedine Zidane, wow, Zinedine Zidane, Zinedine Zidane का नाम मैंने लिया तो मुझे फुटबॉल का याद आने लगा, ठीक है।
जिनेदिन जिदान, कभी आप लोग जिनेदिन जिदान का कभी देखिएगा, ये मैच देखिएगा फुटबॉल का, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। जिनेदिन जिदान किस देश के प्रसिद्ध फुटबॉल खिलाड़ी हैं? फ्रांस के हैं, फ्रांस के, ठीक है। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी रोजर फेडरर का संबंध किस देश से है? रोजर फेडरर टेनिस खिलाड़ी हैं रोजर फेडरर, ठीक है, तो उनका संबंध किस देश से है? तो स्विट्जरलैंड के हैं, स्विट्जरलैंड, ठीक है। मारिया शारापोवा, मारिया, ये सब देखिए, मारिया शारापोवा हो गया, इसके बाद रोजर फेडरर हो गया, ठीक है, महेश भूपति हो गया, ये ये जो है सेरेना विलियम्स हो गया। तो ये सब नाम बहुत ही काफ़ी कंफ्यूज करते हैं, एक ही जैसा सब सुनने में लगता है, ठीक है, लगता है एक ही देश के हैं। तो ध्यान से इसको देखिए। तो प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी रोजर फेडरर जो है किस देश के हैं? तो Roger Federer Switzerland, Roger Federer Switzerland, ठीक है, स्विट्जर, फेड, फेडरर और स्विट्जर, याद रखिएगा उस तरह से, स्विट्जरलैंड। मारिया शारापोवा किस देश की महिला टेनिस खिलाड़ी है? तो रूस की हो गई है ना, रूस हो जाएगी, रूस, ठीक है। नेक्स्ट है किम, किम, किम क्लिस्टर्स, ठीक है, किम क्लिस्टर्स का संबंध किस देश से है? तो।